hello hello bachcho, kya haal chal? ek dum mast। सो, आज हम discus करने जा रहे हैं syllabus. cbse ने 2023 और 2024 का syllabus की जन्म कुंडली निकाल दी है, यानी कि आपको पूरे साल भर में क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, प्लानिंग क्या रहने वाली है, वो आप इस syllabus के अनुसार आप अपनी प्रिपरेशन की अच्छी तैयारी की प्लानिंग कर सकते हो। तो बच्चों खास क्या है syllabus में? syllabus में खास कुछ नहीं है, ना तो ज्यादा इसमें कुछ ऐड किया है और ना ही डिलीट किया। डिलीट तो है वैसे थर्टी परसेंट जो पहले से डिलीट होता आ रहा है बच्चों, वो सब इस बार भी डिलीट ही है, ठीक है। लेकिन कुछ अगर ऐड है तो हम discus कर लेंगे क्या क्या ऐड है और कैसे आपको तैयारी करनी है, क्या क्या पढ़ना है, प्लानिंग कैसे रहने वाली है, कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का है, वेटेज क्या है, पीरियड्स क्या है, कितने टाइम तक ये चैप्टर खत्म हो जाना चाहिए, ये सब आपको syllabus के थ्रू पता चलता है। तो बच्चों syllabus बहुत जरूरी होता है, बिना syllabus के तो आप मक्खी भी नहीं मार सकते, यानी कि आप कुछ नहीं कर सकते। मेरा कहने का तात्पर्य ये है भाई, syllabus अगर आपको याद है, syllabus अगर आपको पता है तो आपकी प्लानिंग बहुत अच्छी हो जाती है। भाई हमें पता भी तो हो ना क्या क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। हाँ मैं ये कहता हूं पढ़ो सब कुछ, जो डिलीट है और जो डिलीट नहीं है वो तो पढ़ोगे, क्या जो डिलीट है वो भी आपको पढ़ना पड़ेगा। क्यों? दो cbse बोर्ड ही कोई एक सॉल्यूशन तो है नहीं, आप आगे जाके सीयूईटी का एग्जाम दोगे, मतलब भाई इन जो कॉलेजेस है उसमें एडमिशन लेने, डीयू में किसी का सपना होगा डीयू में जाना है, किसी का सपना एएमयू में जाना है, जामिया इस्लामिया में जाना है, तो ऐसे तमाम तरह के जो कॉलेजेस जिसका जिनका सपना है कि उन कॉलेजेस में जाके हमें पढ़ना है बारहवीं के बाद, और जिनका सपना है कि भाई हमें डॉक्टर बनना है, नीट क्रैक करना है, सिलेक्शन लेना है, ठीक है, जेई एडवांस मेंस क्रैक करना है, तो भाई आपको एक सजेशन दे दूंगा, अभी से अपनी तैयारी भी इन्हीं में स्टार्ट रखना। क्यों? क्योंकि भाई cbse ने आपका काट रखा है। क्यों, क्या काट रखा है भाई? syllabus पूरा डिलीट है तीस परसेंट तक का मान के चलो, और ये तीस परसेंट syllabus पूरा एडिड रहता है जब भी आप कोई भी एग्जाम दोगे नेशनल लेवल पे, ठीक है, ये सारा का सारा आप पढ़ोगे। तो इसलिए मेरी राय है कि ऊपर ऊपर पढ़ लेना, ठीक है, और जो डीप में पढ़ता है उसके लिए तो कुछ भी टफ नहीं है, सब आसान है। तो चलिए पहले syllabus discus करते हैं, पहले इलेवेंथ क्लास का syllabus देखेंगे, फिर हम ट्वेल्थ क्लास का syllabus discus करेंगे। तो देखिए पेपर का जो कोड होता है आपका, यहाँ पे जो पेपर का कोड है बच्चों वो क्या है, जीरो यानी फोर फोर्टी टू पेपर कोड है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पर ये जो है सबसे पहले हम इलेवेंथ की क्लास की बात करते हैं, ठीक है। इलेवेंथ क्लास का syllabus, थ्योरी का syllabus, किसका ये थ्योरी का syllabus है बच्चों, ये ये है थ्योरी का syllabus. अब यहाँ पे जो पहला चैप्टर है बच्चों, यानी कि फर्स्ट बुक में, यहाँ पे दो बुक है आपके पास, आपके पास दो किताबें हैं, एक फर्स्ट बुक है, ठीक है, और एक सेकंड बुक है। जो फर्स्ट बुक है यहाँ पे बच्चों, फर्स्ट बुक में आपके टोटल आठ चैप्टर है, यानी ग्रेविटेशन तक है यहाँ पे आठ चैप्टर, और सेकंड बुक में टोटल बच्चों सात चैप्टर है, है ना, यानी चैप्टर नाइन से लेके फिफ्टीन तक सेकंड चैप्टर में आएगा और चैप्टर वन से लेके एट तक फ़र्स्ट बुक में आ जाएगा। चैप्टर नाइन से फिफ्टीन तक सेकंड बुक में और first to eight chapter first book के अंदर आ जाता है। अब बच्चों, इसमें जो चैप्टर वन है, यानी चैप्टर वन फ़िज़िकल जो वर्ल्ड हम बोलते हैं, ठीक है, आप ये कह सकते हो कि भाई वो आपको नहीं पढ़ना है, आपको वो नहीं पढ़ना है, ठीक है, जो बेसिक थ्योरीज है फ़र्स्ट चैप्टर आपको वो नहीं पढ़ना है। आपको कहाँ से स्टार्ट करना है? यूनिट एंड मेज़रमेंट से स्टार्ट करना है। कहाँ से? यूनिट एंड मेज़रमेंट से आपको पढ़ाई करनी है, ठीक है। यही चैप्टर आपका आगे भी पूछा जाता है, ठीक है। नीट, जेई या आप जो भी सीयूटी का एग्ज़ाम दोगे, पूरा syllabus यहीं से स्टार्ट होता है। लेकिन बच्चों एक बात बता दूँ, केवल सत्तर परसेंट ही है आपका टोटल syllabus का। जो पहले शुरू शुरू में cbse का syllabus होता था उसमें से बहुत सारी चीजें इसमें डिलीट कर रखी है, वो हम discus करेंगे भाई कि क्या क्या डिलीट है, क्या नहीं डिलीट है, ठीक है, और क्या पढ़ना है आपको। तो ये तो होगी second chapter unit and measurement. उसके बाद जो यहाँ पे थर्ड चैप्टर बच्चों है motion in a straight line है, मोशन इन अ प्लेन, इसे हम काइनेमेटिक बोलते हैं, ठीक है। फिर लॉज ऑफ मोशन आ जाता है, वर्क एनर्जी एंड पावर आ जाता है, motion of system of particles और रिजिड बॉडी सेवन चैप्टर, इसमें आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है, ये रोटेशनल, रोटेशनल मोशन के ऊपर है पूरा का पूरा, आप ये कह सकते हो। उसके बाद यहाँ पे ग्रेविटेशन आ जाता है बच्चों, यानी कि आप न्यूटन्स, न्यूटन्स का जो ग्रेविटेशनल लॉ है, ठीक है, वो पढ़ोगे आप इसके अंदर, ग्रेविटी पढ़ोगे, सिंपल सी बात बोलो, एस्केप वेलोसिटी पढ़ोगे, केपलर्स के लॉ पढ़ोगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो property of bulk, bulk matters है, यहाँ पे तीन चैप्टर है बच्चों इसके, यहाँ पे इसके तीन चैप्टर है बच्चों, तो मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ सॉलिड्स, ठीक है, और दूसरा इसमें मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ फ्लूइड्स और थर्मल प्रॉपर्टी ऑफ मैटर। तो एक एक करके हम सारे चैप्टर को discus करेंगे क्या क्या इसके अंदर पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है, क्योंकि आप किसी एनसीईआरटी के थ्रू पढ़ रहे हो तो उसमें बहुत बहुत सारा कुछ दे रखा है, यानी कि जो syllabus में है syllabus के अनुसार उसमें एक्स्ट्रा है, ठीक है। syllabus में तो आपको syllabus काट पीट के दे रखा है, जो एनसीईआरटी में जो जितने टॉपिक्स हैं उसमें से कुछ कुछ टॉपिक कटे हुए हैं syllabus के अं-, अं-, अंदर, ठीक है। फिर उसके बाद बच्चों आता है थर्मोडायनेमिक की बात। थर्मोडायनेमिक आपको एक ही चैप्टर इसके अंदर, आप जो केमिस्ट्री में थर्मोडायनेमिक पढ़ते हो और जो फिजिक्स में ऑलमोस्ट सेम होता है, यानी कि वहाँ तक तो सेम है भाई जहाँ पे आप वर्क डन की बात कर रहे हो, ठीक है, work done by isothermal process, adiabatic process, तो वहाँ तक तो सब कुछ सेम है, ठीक है। उसके बाद जो केमिस्ट्री में पूरी की पूरी जो केमिकल इक्वेशन, यानी जो केमिकल रिएक्शन से आप ये कह सकते हो, केमिकल रिएक्शन के अनुसार पूरा का पूरा न्यूमेरिकल्स और वगैरह थ्योरीज वगैरह है, ठीक है इसके अंदर। उसके बाद यहाँ पे जो आता है बिहेवियर ऑफ परफेक्ट गैसेस और काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस है, यानी काइनेटिक थ्योरी में आप जिन सिंपल सी बात है काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल्स पढ़ते हो, इसमें इक्विपार्टीशन प्रिंसिपल आप पढ़ोगे, ठीक है, और भी बहुत सारी चीजें, सीपी सीवी का रिलेशन पढ़ोगे, मेयर्स फॉर्मूला बोलते हैं इसको हम, ठीक है। फिर एंड में बच्चों जो आते हैं दूसरी बुक के अंदर वो है चैप्टर 14 और 15। भाई चैप्टर 14 ऑसिलेशन है, ठीक है, और चैप्टर 15 वेव्स है, ठीक है। यहाँ पे इस बार आप ये भी पढ़ोगे, पहले ट्वेल्थ में हुआ करता था, पहले ट्वेल्थ में भी ऐड, मतलब ट्वेल्थ में ऐड कर दिया था, बाद में ट्वेल्थ से डिलीट कर दिया था। तो बच्चों को वैसे भी उनको, उनके पास 15 चैप्टर थे, 15 और फिर ऊपर से 2 चैप्टर ये ऐड कर दिए, टोटल कितने हो गए, 17 चैप्टर कर दिए थे। तो cbse कई बार एकदम आउट ऑफ मतलब माइंड हो जाती है, कई बार उनको पता ही नहीं चलता क्या कर रहे हैं वो लोग, लोग बौखला जाते हैं, पागल हो जाते हैं, ठीक है। अभी तो वैसे ही पागल हो रखे हैं, अब तुम लोगों को तो वैसे भी कचरा पढ़ाया जाता है और कुछ नहीं होता भाई। 70% syllabus तुम्हारा है ओवरऑल, ठीक है, क्या करोगे, सब कुछ डिलीट है। अब आगे जाके आप देखोगे हमने तो पढ़ा ही नहीं था, हमने तो देखा ही नहीं था, हमने तो कभी किया ही नहीं, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें बच्चों डिलीट है इसके अंदर, जो कि बहुत गलत है आपके साथ, सही बताऊं तो मैं तो कहता हूँ कि पूरा syllabus होना चाहिए, डिलीट कुछ नहीं होना चाहिए। चलो छोड़ो, खैर हमें तो पढ़ने से मतलब है। अच्छा, इनका वेटेज देख लो बच्चों, पहले तो इनका जो वेटेज है वो क्या-क्या रहने वाला है। देखो टोटल मिला के यहाँ पे जो पीरियड्स हो जाते हैं, वैसे तो यूनिट एंड मेजरमेंट आठ, आठ पीरियड का यानी 8 लेक्चर का है, बट आपके टीचर्स कितने में खत्म कर देंगे, केवल 2 या 1 क्लास में उसको खत्म कर देंगे, इससे ज्यादा क्लास नहीं लेंगे, 3 क्लास में खत्म कर देंगे। चौबीस, 24 लेक्चर का आपका काइनेमेटिक है, ठीक है ना, 24 क्लासेस लग जाएंगे, 24 टोटल बच्चे चौ-, 23 नंबर का है, यानी कि आप कह के चलो कि 8 पीरियड में ये है, ठीक है। तो आप इसके अनुसार इसको 1/3 में डिवाइड कर लो, ठीक है। 1/3 का मतलब कितना हो गया बच्चों, 7 नंबर। जो आपका जो फर्स्ट चैप्टर है बच्चे 7 नंबर का एटलीस्ट, ठीक है ना, फर्स्ट। अच्छा इसमें ये भी है लॉज ऑफ मोशन भी इसके अंदर आ जाता है, तो 3 पार्ट में डिवाइड कर लो। तो फर्स्ट चैप्टर आपका 7 नहीं बच्चों, आ, 3 नंबर, आ, 4-5 नंबर तक का ये बैठता है, ठीक है। बाकी आपका, आ, 7 7 7 8, 8 के आसपास ये बैठेगा आपका, थर्ड और फोर्थ, 8 तक लेफ्ट करके चल लो, ठीक है। और 7 8 15, 15 हो गया ना, और 8 नंबर का ये मतलब 7 नंबर का ये चैप्टर हो गया फर्स्ट वाला, ठीक है, 8 नंबर का सेकंड, और उसके बाद 7 8 15 और 8 नंबर का आपका ये वाला चैप्टर बैठने वाला है, लॉज ऑफ मोशन। चलिए अब discus करते हैं जरा चैप्टर वाइज, फुली डिस्कशन करेंगे बच्चों। यूनिट एंड मेजरमेंट पहला चैप्टर यानी सेकंड चैप्टर है, पहला तो कुछ और है, सेकंड चैप्टर से आपका स्टार्ट है यूनिट एंड मेजरमेंट। आप इसके अंदर क्या-क्या पढ़ने वाले हो, देखो नीड फॉर मेजरमेंट, मेजरमेंट की जरूरत क्यों है, ठीक है, यूनिट ऑफ मेजरमेंट यानी कि क्या-क्या यूनिट्स हैं, इसमें आप फंडामेंटल यूनिट्स पढ़ोगे, ठीक है, बेसिक यूनिट्स पढ़ोगे, एसआई सिस्टम पढ़ोगे इसके अंदर, ठीक है, 7 फंडामेंटल यूनिट्स होती है और 2 सप्लीमेंट्री यूनिट्स होती है, वो आप इस चैप्टर के अंदर पढ़ो, इस, इस, इस टॉपिक के अंदर आप पढ़ोगे, ठीक है। सिस्टम ऑफ यूनिट्स हो गया, एसआई यूनिट्स हो गया, फंडामेंटल ड्राइव्ड यूनिट्स हो गया, ठीक है, जैसा आप वेलोसिटी होता है, वेलोसिटी की यूनिट बनाते हो आप मीटर पर सेकंड करके लिखते हो, तो ये सारी ड्राइव्ड यूनिट्स हो जाती है, ठीक है। सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, कि भाई अगर मान लो ये नंबर है तो इसमें टोटल कितने डिजिट्स हो रहे हैं। सिग्निफिकेंट का मतलब हो गया कि भाई सिग्निफिकेंटली मतलब जो यूजफुल है, ठीक है, आप ये कह सकते हो एक तरह से कि भाई क्या सिग्निफिकेंट यहाँ पे फिगर्स है, नंबर्स कितने हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है बच्चों, और ये केमिस्ट्री में और फिजिक्स में आप दोनों जगह पढ़ते हो वैसे ये, ठीक है। Dimensions of physical quantity, dimension का मतलब बच्चों कि भाई कोई फिजिकल क्वांटिटी किस किस पे, किस किस डायमेंशन पे डिपेंड करती है, मास पे, लेंथ पे, टाइम पे, करंट पे, लुमिनस इंटेंसिटी पे, किस किस पे डिपेंड करती है, डायमेंशनल फिजिकल क्वांटिटी पढ़ोगे। फिर डायमेंशनल एनालिसिस है भाई, एनालिसिस में क्या होता है, आप यहाँ पे एक तो फॉर्मूला वेरीफाई करना सीखोगे, v equal to x by T है तो क्या डायमेंशनली करेक्ट है या नहीं, ये आप इसके अंदर discus करोगे। इसे हम बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी, ठीक है। ऐसे यहाँ पे इसकी एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन का मतलब भाई अब वेलोसिटी, जैसे यहाँ पे अब मैं स्टॉक्स, स्टॉक्स लॉ की बात करता हूँ, जो फोर्स होता है यहाँ पे six pi R eta V होता है, ठीक है। आप इसको ड्राइव करोगे किससे, डायमेंशनल मेथड से। आपको हर एक का डायमेंशनल फॉर्मूला यूज करना होता है, तो उससे आप इसको ड्राइव करोगे। तो ये आप किसमें पढ़ोगे, डायमेंशनल एनालिसिस की एप्लीकेशंस में पढ़ोगे। तो कई सारे इसमें एप्लीकेशंस हैं। अब बच्चों देखो ये है आपका syllabus, ठीक है। फर्स्ट चैप्टर आपका कितने मार्क्स का है, फर्स्ट चैप्टर लगभग सात नंबर का है। कितने मार्क्स का ये फर्स्ट चैप्टर सात मार्क्स का बैठता है आपका, ऑलमोस्ट सात नंबर का ही आता है, ठीक है। कम ज्यादा हो सकता है वैसा, हालाँकि सेकंड थर्ड और जो फोर्थ फिफ्थ चैप्टर है, यानी दो से लेके पांच चैप्टर तक, दो तीन चार पांच है ना, टोटल चार चैप्टर तेईस नंबर का है। जो, जो आपके फोर चैप्टर है, first second fourth chapter five chapter, वो आपके टोटल तीन नंबर के, तेईस नंबर के हैं, ट्वेंटी थ्री मार्क्स का एक्चुअली में, ठीक है। अब यहाँ पे बच्चों सवाल ये उठता है कि भाई इतना तो ठीक है बच्चों, ये केवल ना सत्तर परसेंट भी नहीं है, तो उससे भी कम है, ये सत्तर परसेंट से भी कम syllabus है। देखो आप आगे पढ़ोगे तो इसके बियॉन्ड आपको बहुत सारी चीजें समझनी पड़ेगी। जैसे इन्होंने क्या क्या काट दिया यहाँ पे, डेफिनेशन ऑफ फंडामेंटल यूनिट्स, ठीक है। आ, वैसे आ जाएगी वो ऐसे सिस्टम के अंदर ही आ जाते हैं, हालाँकि डिफाइन नहीं पूछेंगे, लेकिन इसमें जैसे आपका पैरालैक्स मेथड काट दिया, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे आ, जो रेडियन और डिग्री मेजरमेंट ये सब इसमें डिलीट कर दिया इन्होंने। उसके बाद बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट एक टॉपिक होता है एरर एंड मेजरमेंट। एरर वाला टॉपिक जो है वो पूरा का पूरा इन्होंने डिलीट कर दिया है, ठीक है। आप इसमें कुछ इंस्ट्रूमेंट पढ़ोगे, वैसे स्क्रू गेज हो गया, इसे माइक्रोमीटर बोलते हैं, ठीक है, और क्या कहते हैं आ, आप क्या कहते हैं स्फेरोमीटर पढ़ोगे इसी के अंदर। आ, ये कुछ डिवाइसेस है, लेकिन इनको पढ़ने का फायदा तो तभी है ना जब आपको पता हो कि भाई आ, कि एरर क्या होता है, इनमें इनमें एरर भी आते हैं, ठीक है। तो ये एरर वाला पूरा टॉपिक ही इन्होंने डिलीट कर दिया है, ठीक है। रिलेटिव एरर, परसेंटेज एरर, ठीक है, और एब्सोल्यूट वैल्यू, ये सब इन्होंने डिलीट कर दिया है। तो भाई एक तो इसके अंदर ये, ये टॉपिक डिलीट है। बच्चों पढ़ लेना, यहाँ से एग्जाम में आप जब भी एग्जाम दोगे कोई भी एंट्रेंस एग्जाम, चाहे वो आप किसी कॉलेज में जाने के लिए एग्जाम दे रहे हो या आप किसी आ, क्या कहते हैं जेई या नीट की प्रिपरेशन कर रहे हो, ठीक है, या उसका एग्जाम दोगे आप जो 2024 में, तो बच्चों ये जो डिलीटेड syllabus है ये भी वहां पूछा जाता है, ये ध्यान रखना। चलो ये तो आपको पढ़ना है, इस पे फोकस करना। अगर आप केवल इलेवेंथ पे अभी ध्यान दे रहे हो और अभी आपने सोचा नहीं आगे का, तो आपके लिए इतना ही बहुत है, आप बस इतना syllabus देख लो। बच्चों जो नेक्स्ट आता है काइनेमेटिक। काइनेमेटिक में दो चैप्टर आते हैं बच्चों, एक motion in a straight line और मोशन इन अ प्लेन। ये दो चैप्टर आपके काइनेमेटिक्स में आ जाते हैं, ठीक है। आप अब जो यहाँ पे पहला वाला चैप्टर है ये एक्चुअली में फ्रेम ऑफ इसमें आप motion in a straight line, यानी केवल आप वन डी में मोशन को पढ़ोगे, ठीक है, या तो अलोंग एक्स एक्सिस या अलोंग वाई एक्सिस, ऐसे आप पढ़ने वाले हो इसके अंदर, ठीक है। अब इसमें देखो क्या हो सकता है, कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं इसमें डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन के जो मोशन को डिफाइन करते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो uniform and non uniform motion है बच्चों, ठीक है, instantaneous velocity, uniformly accelerated motion है, velocity time, position time graph है। ग्राफ्स बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ग्राफ काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रिलेशन है यहाँ पे, ठीक है, for uniformly accelerated motion graphical treatment, यानी इक्वेशन ऑफ मोशन आप बोल सकते हो। इक्वेशन ऑफ मोशन केवल आपका ग्राफिकल दे रखा है यहाँ पे, ठीक है। अब इनको देखो, इतना मतलब वो होता है ना कि इनको इनको समझ में तो आता नहीं syllabus बताते टाइम, बनाते टाइम कि क्या भाई कैसे क्या करना है, और थुर्रमदार बनाते भाई, ऐसी बात नहीं है। अब देखो ये आपको सिखा रहे हैं क्या, डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन सिखा रहे हैं, है ना, आपको कैलकुलस सिखा रही है, कैलकुलस बोलते हैं इसको हम, आपको ये कैलकुलस सिखा रहे हैं, लेकिन आपको करा क्या रहे हैं, ठीक है, आपको ग्राफिकल ट्रीटमेंट करा रहे हैं। भाई ग्राफिकल ट्रीटमेंट बच्चा नाइन्थ क्लास में कर, कर, करके आता है, ठीक है। एक नाइन्थ क्लास के बच्चे को ही पता है कि भाई ग्राफिकल ट्रीटमेंट क्या है, आपने पढ़ा होगा ना इस तरीके से, ये आपका यू हो गया, ये वी हो गया, ये टी हो गया, ठीक है। ग्राफिकल मेथड आप ऑलरेडी पढ़ के आ चुके हो, ठीक है। इलेवंथ क्लास में भी यही कॉन्सेप्ट घिसा पिटा अभी भी डाल रहे हैं। भाई बच्चों को कैलकुलस मेथड करने का मौका दो। अब आप सोचते हो कि भाई बच्चा नहीं कर पाएगा तो, तो फिर आपकी मेंटेलिटी ही खराब है, ठीक है ना। आप या तो डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन सिखाओ मत, कैलकुलस मत सिखाओ। अब वैसे आपको कोई नहीं सिखाने वाले है बच्चों, सीरियसली कह रहा हूँ, बहुत ही रियल आपको एक तो फॉर्मूले बता देंगे, जैसे आपको एक फॉर्मूला ये बता देंगे d of d x, x की पावर एन, ठीक है, इसका इंटीग्रेशन बोलेंगे, इसको याद कर लो, ऐसे बोल देंगे आपको, और इसी से आपका सारा हो जाएगा काम। बट बच्चों ऐसा नहीं है, ठीक है। काश कि अगर इत, इस इतना ही समझने से इतनी आसान हो जाती फिजिक्स तो फिर क्या ही बात थी। तभी तो बच्चे फिर इलेवेंथ क्लास में आके फिजिक्स से डरना शुरू कर देते हैं, क्यों? तो बेसिक कॉन्सेप्ट ही उनका बिल्डअप नहीं करवाते हैं। चलो खैर, अब यहाँ पे बच्चों डिलीट क्या क्या है, व्हाट इज डिलीटेड हियर. भाई डिलीटेड तो एक तो यहाँ पे equation of motion, equation of motion बाय कैलकुलस मेथड, ठीक है। तो यहाँ कहीं पे भी कैलकुलस मेथड नहीं बोल रखा है। डिस्क्राइबिंग फॉर मोशन तो बोल दिया, कॉन्सेप्ट बोला, uniform and non uniform motion बोल दिया, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी बोल दिया है, लेकिन ग्राफिकल ट्रीटमेंट बोल रखा है इन्होंने relation for uniformly accelerated motion के लिए, ठीक है। तो आप ये कह सकते हो कि भाई डिलीटेड जो है यहाँ पे equation of motion by calculus method से डिलीट है, ये आपके syllabus में नहीं दे रखा है। हाँ, लेकिन ग्राफिकल मेथड आपको करना है, ग्राफिकल मेथड नहीं डिलीट है, ये आपको करना है, ठीक है। ये वाला ट्रीटमेंट आपको करना है। और यहाँ से इंपॉर्टेंट है भाई, ये, ये एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है एक बार। और यहाँ से न्यूमेरिकल्स जनरली बनते हैं। अब देखो इन्होंने एवरेज स्पीड ये डिलीट कर दिया, ठीक है, एवरेज वेलोसिटी ये डिलीट कर दिया। अब बताओ ये डिलीट करने का क्या मतलब था? इन्होंने दे क्या दिया, इन्होंने यूनिफॉर्म मोशन दे दिया, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी दे दी, ठीक है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन दे दिया। तो मतलब केवल इन्होंने अब एवरेज एवरेज इन्होंने कुछ बोला ही नहीं है। हालाँकि आप देख रहे हो मोस्ट ऑफ क्वेश्चन में एवरेज बहुत जरूरी है, इसके बिना तो आप इनके कॉन्सेप्ट इंस्टेंटेनियस का कॉन्सेप्ट समझ ही नहीं पाओगे, ठीक है। बहुत जरूरी होता है भाई एवरेज समझना, जब तक आप पूरी जर्नी की मोशन नहीं पता होगी तो एक पर्टिकुलर टाइम पे आप, आ, वेलोसिटी या स्पीड कैसे निकाल सकते हो, ठीक है। तो पूरी जर्नी में क्या-क्या टोटल स्पीड क्या थी भाई, पूरी एवरेज स्पीड क्या रही है, जब वो ही नहीं होगा तो भाई कॉन्सेप्ट तो आपका ढीला ढीला रह जाएगा। अब बच्चों इसमें एक चीज और डिलीट कर दी है, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है ये वाला रिलेटिव वेलोसिटी का। अब भाई इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक ये डिलीट करके चल रहे हैं भाई साहब, ठीक है। अब क्या ही बोले, हाँ कुछ नहीं करना होता, दो वेलोसिटी को घटाना होता है इसके अंदर बस, V A minus V B, यानी कि एक ऑब्जेक्ट के लिए दूसरे ऑब्जेक्ट की स्पीड कितनी है, ठीक है, इसे हम बोलते हैं रिलेटिव वेलोसिटी। चलो खैर ये आपका थर्ड चैप्टर में, ऑल द बेस्ट इस चैप्टर के लिए तो, ठीक है। चलो खैर नेक्स्ट जो इसके अंदर बच्चों चैप्टर आता है वो है मोशन इन अ प्लेन। ये भी काइनेमेटिक का सेकंड पार्ट है। इसमें आप क्या पढ़ोगे, मोशन इन टू डी पढ़ोगे। क्या पढ़ोगे इसके अंदर आप, मोशन इन टू डी पढ़ोगे और थ्री डी भी पढ़ोगे भाई, दोनों है इसके अंदर। ये मत सोचना केवल प्लेन, प्लेन का मतलब प्लेन में टू डी भी आ जाता है और थ्री डी भी आ जाता है, ठीक है। तो आप मोशन इन टू डी और थ्री डी भी पढ़ोगे। मैं तो बल्कि कहता हूँ आप फोर डी पढ़ोगे एक साथ। फोर डी कैसे पढ़ोगे, टाइम भी तो आएगा इसके अंदर, ठीक है। तो फोर डी में क्या होता है, एक्स वाई जेड और टी। आप इसमें चार डी तक, हाँ हालाँकि आपको पता नहीं चलेगा फोर डी भी कैलकुलेट कर रहे हो, बट आप चार डी तक इसमें मोशन कैलकुलेट करोगे, ठीक है। ये तो भाई पूरा वेक्टर फॉर्म में हो जाएगा, पोजीशन वेक्टर के अंदर आ जाता है, और टाइम एक अलग सा सूडो टाइप का वेक्टर होता है, स्केलर वेस्केलर पता ही नहीं क्या है ये, टेंसर भी बोल देते कई बार इसको, खैर छोड़ो।
अब इसमें आप क्या क्या पढ़ोगे, स्केलर और वेक्टर क्वांटिटी। अब बताओ स्केलर वेक्टर तो थर्ड चैप्टर में भी है, है ना, हालाँकि इन्होंने इसमें डाल रखा है वो बात अलग है। स्केलर वेक्टर क्वांटिटी पढ़ोगे इसके अंदर, पोजीशन डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्या होता है ये निकालोगे, जनरल वेक्टर्स और उनके नोटेशंस, ये आपको कोई नहीं पढ़ाएगा, बस आपको खुद पढ़ना पड़ेगा, देख लेना। इतना टाइम नहीं रहेगा एक टीचर के पास, उनको बस अपना syllabus खत्म करना है और दिसंबर तक उन्हें निपटाना होता है, ठीक है, फॉर्मेलिटी पूरी करनी होती है। और आप भी वहाँ तो कुछ पढ़ोगे नहीं, मुझे पता है स्कूल वगैरह में तो, स्कूल में तो बस ऐसे ही नाम नाम के लिए जाते हो, तो जो पढ़ रहे हैं अच्छी बात है। इक्वलिटी ऑफ वेक्टर्स पढ़ोगे इसमें आप, ठीक है, multiplication of vectors by real numbers पढ़ोगे, addition subtraction of vector, unit vector, resolution of a vector in a plane कैसे करना है। रिजोल्यूशन में कुछ ऐसे आता है, दो मान लो दो वेक्टर है, ठीक है, ये ए वेक्टर हो गया और ये बी वेक्टर हो गया, ये परपेंडिकुलर हो गया, ठीक है, या फिर किसी एक एंगल पे ये इंक्लाइंड है, ठीक है, ए वेक्टर बी वेक्टर, तो आप इनको रिजॉल्व करोगे, मतलब इनके कंपोनेंट लिखोगे, सिंपल सी बात है। रिजोल्यूशन में कंपोनेंट आता है, रेक्टेंगुलर भी है इसमें, और एक है इसमें पैरेललोग्राम ऑफ वेक्टर एडिशन। अब वो इन्होंने शायद दे नहीं रखा होगा, स्केलर और वेक्टर प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स है। चलो इन्होंने यहाँ पे इस बार ये तो कह दिया कि भाई स्केलर प्रोडक्ट और वेक्टर प्रोडक्ट इसी चैप्टर में इन्होंने डाल दिया, ये बहुत अच्छा काम किया यहाँ पे। ये वाला जो काम है ना बच्चों, ये वाला, ये वाला इन्होंने अच्छा कर दिया। हालाँकि मोशन इन अ प्लेन, बिल्कुल आप यहाँ पे पैराबोलिक मोशन पढ़ोगे, यानी कि इसे हम बोलते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन, प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ोगे आप इसके अंदर, ठीक है, यह आ गया होगा, प्रोजेक्टाइल मोशन बोलते हैं इसको, ठीक है। Case of uniform velocity, non uniform acceleration, uniform circular motion पढ़ोगे। भाई एक सर्कल में कोई पार्टिकल या कोई ऑब्जेक्ट अगर, अगर मोशन में है तो उस, उसमें सेंट्रीपिटल फोर्स आप निकालोगे, सॉरी सेंट्रीपिटल फोर्स कह रहा हूँ, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन आप निकालोगे, ठीक है, यानी कि A equal to V square by R, इस तरीके का आप कॉन्सेप्ट इसके अंदर आप पढ़ोगे। अच्छा, इसमें जो लास्ट के दो टॉपिक है बच्चों, ये वाले दो टॉपिक यानी प्रोजेक्टाइल मोशन और यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यहाँ से एग्जाम में पाँच नंबर तक का सवाल आता है, ठीक है। चलिए अब ये तो हो गया, उसके बाद यहाँ पे जो बच्चों आता है वो है लॉज ऑफ मोशन। ये आपका पूरे एक यूनिट के अंदर समाया होता है। अब देखो एक चीज और मैं फोर्थ चैप्टर में discus करना चाहता हूँ, डिलीट क्या क्या है फोर्थ चैप्टर में। फोर्थ चैप्टर में इन्होंने इस बार जो डिलीट कर दिया है वो है बच्चों, आ, वैसे तो जनरल वेक्टर और तो नोटेशन तो ये तो इसी में आ जाएगा। फोर्थ चैप्टर में आप समझो कुछ भी डिलीट नहीं है, ठीक है। फोर्थ चैप्टर में इन्होंने सारा दे रखा है, कुछ डिलीट नहीं है, चलो अच्छा है, कुछ तो इन्होंने अच्छा किया। खैर fifth chapter laws of motion की हम बात करते हैं। अब यहाँ पे देखो फोर्स का आइडिया, यानी फोर्स आपको पता है मास इंटू एक्सेलरेशन होता है, पढ़ते आए हो नाइन्थ क्लास में पढ़ा था आपने। इनर्शिया का कॉन्सेप्ट होता है मेजर ऑफ मास, इसको हम बोलते हैं ना, मेजर ऑफ मास, जिसका इनर्शिया ज़्यादा हो जाएगा वो बॉडी अपने रेस्ट में या मोशन, जो यूनिफॉर्म मोशन है उसमें ज़्यादा मतलब वो ज़्यादा रजिस्ट करेगी कि भाई मुझे तो एक ही स्टेट में रहना है, मुझे अपने स्टेट चेंज नहीं करना है। फिर यहाँ पे आप न्यूटन्स के लॉ को पढ़ोगे, न्यूटन्स फ़र्स्ट लॉ पढ़ोगे भाई, पता है ना कि भाई कोई ऑब्जेक्ट अगर मोशन में तो मोशन में रहेगा, यानी यूनिफॉर्म मोशन में, और कोई ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट में तो रेस्ट में रहेगा, अपने आप वो मोशन में या रेस्ट में नहीं आ सकता। तो भाई इसमें जो नेट फोर्स हो जाता है ज़ीरो हो जाता है। फिर आप मोमेंटम पढ़ोगे, अब मोमेंटम में आपका भाई न्यूटन का second law of motion define होता है, ठीक है। न्यूटन का सेकंड लॉ ऑफ़ मोशन क्या बोलता है कि भाई किसी भी बॉडी पर अगर एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है तो वो जो एक्सटर्नल फोर्स होता है वो उस बॉडी के मोमेंटम के rate of change of time के बराबर होता है, यानी प्रोपोर्शनल होता है, आप ये कह सकते हो। मोमेंटम क्या होता है भाई? मोमेंटम का मतलब होता है क्वांटिटी ऑफ़ मोशन, यानी किसी बॉडी में कितनी उसकी बॉडी की जो स्पीड है, यानी कि मोशन कितना ज़्यादा है कितना कम है, उसके मोमेंटम सब निकालते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे न्यूटन्स का तीसरा, अच्छा इंपल्स भी है इसके अंदर, सॉरी इंपल्स यहाँ पे होता है चेंज इन मोमेंटम, ठीक है, ये भी आप पढ़ोगे, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंपल्स एक सवाल एग्जाम में आता ही आता है, पूछा जाता है। न्यूटन्स का तीसरा third law of motion, Newton's का third law of motion, to every action there is equal and opposite reactions. Law of conservation of linear momentum आप पढ़ोगे। अब इसमें क्या होता है भाई, जो टोटल मोमेंटम होता है, ठीक है, total momentum before before collision और आफ्टर कोलिजन, मतलब भाई कोई बॉडी का अगर स्पीड चेंज हो रहा है तो स्पीड चेंज होने से पहले और स्पीड चेंज होने के बाद जो टोटल मोमेंटम है वो हमेशा क्या रहता है, कंजर्व्ड रहता है भाई, कांस्टेंट होता है। ये कभी ना तो चेंज हो, ना तो ये कभी क्रिएट हो सकता है ना डिस्ट्रॉय हो सकता है, ठीक है। तो law of conservation of momentum यही बोलते हैं इसको, ठीक है, लीनियर मोमेंटम है। और फिर इसकी एप्लीकेशंस हैं। अब एप्लीकेशंस में कई सारी एप्लीकेशंस हैं। अब देखो दो तरीके एप्लीकेशन होती है बच्चों, एक न्यूमेरिकल अप्रोच और एक ओनली थ्योरेटिकल अप्रोच। जैसे एक बोट है, ठीक है, अब बोट पे कोई बंदा बैठा हुआ है, खड़ा है, ठीक है, और किनारे पे कूदता है तो बोट पीछे क्यों चली जाती है, इस तरह के सवाल है। ट्रेन में या फिर गाड़ियों में बफर सॉकर्स क्यों अप्लाई, क्यों क्यों लगाए जाते हैं, ठीक है। अगर कोई मिट्टी पे कूदे, मतलब सैंड पे, हीप ऑफ सैंड पे अगर कोई कूदता है, ठीक है, तो रेत पे, अगर वो रेत के कोई ढेर पे कोई कूदता है और अगर कोई फर्श पे कूदता है, अगर कोई फर्श पे कूदता है तो भाई इसमें जो रेत में जो कूद रहा है उसको कम चोट लग रही है, इस पे कूद रहा है उसको ज़्यादा चोट लग रही है, ठीक है, ये ज़्यादा सेफ है रेत पे कूदना, ठीक है। ऐसी जो बंदूक है यानी रिकॉइल ऑफ गन हो गया, ठीक है, और घोड़ा गाड़ी को कैसे खींचता है, ये सारे एक्चुअली में एप्लीकेशन में आ जाते हैं। न्यूटन का थर्ड लॉ का एप्लीकेशन है, ये कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम का भी इसके अंदर आ जाता है, ठीक है। लॉन मोवर का और सवाल है, लॉन मोवर को खींचना थोड़ा आसान होता है एज कंपेयर टू उसको धक्का देना, तो वो भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसके अंदर।
चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। भाई ये तो अभी आगे इसके अंदर है concurrent of forces, equilibrium of concurrent forces, ये भी फिफ्थ चैप्टर में ही है, लॉज ऑफ मोशन में। अब इसमें स्टैटिक और काइनेटिक फ्रिक्शन आ जाते हैं, लेकिन इसके बियॉन्ड एक और फ्रिक्शन है बच्चों, वो है रोलिंग फ्रिक्शन, ठीक है, ये भी ध्यान रखना, कई बार इनमें अरेंज करने के लिए पूछ लिया जाता है, रोलिंग फ्रिक्शन बोलते हैं इसको हम। अच्छा, यहाँ पे लॉज ऑफ फ्रिक्शन इंपॉर्टेंट है, बहुत एग्जाम में पूछा गया ये क्वेश्चन, बहुत बार आ चुका है, ठीक है। यानी इस लॉज ऑफ फ्रिक्शन का मतलब tan theta equal to mu, mu यहाँ पे कॉफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन होता है, यही इसका लॉ है और कुछ नहीं। रोलिंग फ्रिक्शन है, लुब्रिकेशन भी है इसके अंदर। लुब्रिकेशन का मतलब होता है बेटा ऑयल हो गया, ठीक है, या कोई ग्रीसिंग है। जैसे अब कई बार क्या होता है कि पंखा उनका कई बार चलते चलते आवाज देने लगता है, खटर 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 खटर, तो इस खटर खटर को बिल्कुल स्मूथ करने के लिए ग्रीसिंग की जाती है, लुब्रिकेशन की जाती है। तो इसमें आप देखें ग्रीस बोलते हैं, ऑयल बोलते हैं, गाड़ियों में भी ऐसा होता है कई बार गड़ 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 आवाज आती है, तो उसको कम करने के लिए ग्रीसिंग की जाती है। उसके बाद यहाँ पे dynamic of uniform circular motion है। अच्छा, अब देखिए यहाँ पे यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन आपका फोर्थ चैप्टर में भी है और यहाँ पे भी दे रखा है, लेकिन यहाँ पे जो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है फोर्थ चैप्टर में जो आप पढ़ोगे, ठीक है, वहाँ पे आप centripetal acceleration V square by R के लिए ड्राइव करोगे, बट यहाँ पे आप क्या करोगे, सेंट्रीपिटल फोर्स निकालोगे। सेंट्रीपिटल फोर्स होता है M V square by R के बराबर, जो सेंटर की तरफ लगता है, ठीक है। M V square by R मतलब इसे हम बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ओके सॉरी ये सेंट्रीपिटल फोर्स है और ये बैलेंस होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है। किससे होता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से बैलेंस हो जाता है। पढ़ोगे आप, मैं तो बस आपको ऊपर ऊपर हिंट दे रहा हूँ, ठीक है, आप क्या क्या पढ़ने वाले हो इन सब में। एग्जाम्पल्स ऑफ सर्कुलर मोशन, जैसे vehicle on a level of road, मतलब बिल्कुल एकदम सपाट प्लेन रोड पे कोई गाड़ी चल रही है, ठीक है, बिल्कुल स्मूथली, ओके। फिर ऐसे कर्व रोड है, यहाँ पे कर्व रोड यानी फ्लाईओवर देखा होगा आपने, या सड़कें देखी होंगी, सड़कें अक्सर ऐसे मुड़ी हुई होती है यूँ करके, ऐसे कर्व होती है, ठीक है। फिर यहीं पे क्या होती है, बैंक्ड, यानी कि सॉरी, अच्छा इसमें जो आ, रोड तो ये भी कर्व हो सकता है, ऐसी बात नहीं है, रोड तो ये भी कर्व है। हाँ, इसमें एक बात आती है बैंक्ड की। बैंक्ड का मतलब होता है झुका हुआ होना। आपने सड़क को देखा होगा ऐसे झुका हुआ होता है, थोड़ा सा थोड़ा सा टिल्ट होता है एक किनारे पे, ऐसा लगेगा कि भाई सड़क कहीं आ, जो लोग कहते हैं कि पानी निकल जाए वहाँ से, इसलिए सड़क को ऐसे बनाया जाता है। नो बच्चों, फ्रिक्शन, फ्रिक्शन को मिनिमाइज, ठीक है, और आप कह सकते हो कि स्पीड को, स्पीड को ऑप्टिमाइज, ऑप्टिमाइज करने के लिए ऐसा करते हैं, ठीक है। फ्रिक्शन को कंट्रोल करने के लिए या स्पीड को ऑप्टिमाइज करने के लिए ऐसा किया जाता है, तभी रोड को बैंक करते हैं, ठीक है। चलो अब बढ़ते हैं हम आगे सिक्स चैप्टर की ओर। तो भाई ये तो हो गया आपका टोटल क्या, मैकेनिक्स की बात, है ना। क्या आगे यहाँ पे मैकेनिक्स हो गया, लॉज ऑफ मोशन हो गया और यूनिट एंड मेजरमेंट। ये टोटल तेईस मार्क्स का चैप्टर है, जिसमें आपका second chapter, third chapter, fourth chapter और फिफ्थ चैप्टर शामिल है, ठीक है। चलो अब बात करते हैं आगे नेक्स्ट चैप्टर की। ये है बच्चों work energy and work energy and power. अब भाई वर्क डन, वर्क एक क्या है, स्केलर क्वांटिटी है, तो work done by constant force और वेरिएबल फोर्स। अच्छा, कांस्टेंट फोर्स में फोर्स की वैल्यू चेंज नहीं होती, इसमें जो फोर्स होता है वो डिपेंड करता है, आ, मतलब एक तरह से आ, आप ये कह सकते हो जो वेरिएबल फोर्स है, ठीक है, आ, इसकी वैल्यू चेंज होती रहती है, या तो फिर भाई पोजीशन के साथ चेंज होगी, टाइम के साथ चेंज हो रही है, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी है यहाँ पे, काइनेटिक एनर्जी आपको पता है क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर, एक ही होता फॉर्मूला इसका, ठीक है। उसके बाद work energy power, work energy theorem है। वर्क एनर्जी थ्योरम में क्या होता है, जो टोटल जो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी होता है बच्चों, वर्क डन के बराबर होता है। किसके बराबर, change in kinetic energy work done के बराबर होता है। फिर इसका पावर आ जाता है भाई, पावर क्या होता है, फोर्स इनटू में वेलोसिटी हो जाता है। अच्छा, आपने v इंटू आई करके पढ़ा होगा बेटा, इसमें नहीं पढ़ोगे आप, इसमें फोर्स इंटू वेलोसिटी या वर्क डन अपॉन में टाइम जो होता है वो पावर के बराबर होता है, ठीक है। बाकी भाई न्यूमेरिकल्स इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। वर्क एनर्जी और पावर इसको अलग कैटेगरी में क्यों रखा है बच्चों, कभी ये सोचा है? मैं बताता हूँ रीजन क्या है बच्चों। ये तीनों के तीनों जो क्वांटिटी है ना, ये स्केलर क्वांटिटी है। क्या है बच्चों, स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। तो आप यहाँ पे पूरी चीजें स्केलर क्वांटिटी से डील कर रहे हो, ठीक है। आपको एक सिंगल नंबर मिलेगा, चाहे वो नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो या जीरो हो, ठीक है। तो मतलब आपको सिंगल नंबर मिलने वाला है, डायरेक्शन नहीं होगी इसके अंदर। तो ये पूरा का पूरा स्केलर है, डेट्स वाई इन्होंने इसको अलग टॉपिक का नाम दिया वर्क एनर्जी एंड पावर, क्योंकि इसमें वर्क पूरी एनर्जी होती है। Work is energy, work equal to energy, जितनी भी एनर्जी होती है सारे वर्क डन के बराबर होते हैं। वर्क अपॉन में टाइम, एनर्जी अपॉन में टाइम, पावर हो जाता है। मतलब जितना समय लग रहा है भाई, किसी की क्षमता ज्यादा है काम करने की, ठीक है, कम समय में ज्यादा काम कर रहे तो पावर ज्यादा है, और कम समय में ज्यादा काम, कम काम कर रहे तो पावर उसकी कम है, क्षमता उसकी कम है, ठीक है, एबिलिटी कम है। The rate of doing work, notion of potential energy. वाह, पोटेंशियल एनर्जी कई तरीके हो जाती है भाई इसके अंदर। वैसे आप दो तरह के पढ़ोगे, मैं दो तरह के गिनाता हूँ। एक तो आपका हो गया potential energy stored in spring, एक स्प्रिंग हो जाएगा और एक हो जाएगा position, position due to position height वगैरह। एक में फॉर्मूला एम जी एच का आता है और एक में formula half K X square करके आएगा, ठीक है। उसके बाद बच्चों यहाँ पे आता है कंजर्वेटिव फोर्स। भाई ऐसा फोर्स जो पाथ पे डिपेंड नहीं करता है, केवल इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे ही डिपेंड करेगा। फिर नॉन कंजर्वेटिव फोर्स है, ठीक है, motion in a vertical circle. अच्छा ये वाला भाई बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये वाला। पाँच नंबर की डेरिवेशन आ चुकी है भाई इसकी भी, यानी कि यहाँ पे जो वर्टिकल सर्कल है, मोशन इन वर्टिकल सर्कल, ठीक है, ये कुछ ऐसे के एग्जाम्पल है सिक्स चैप्टर में, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे एक पेंडुलम को बाँध दिया गया है, ओके, और इसको थोड़ा सा मोशन दे दिया, इनिशियल वेलोसिटी we not. तो यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर स्पीड क्या है ये निकालना होता है इसमें, ठीक है। तो ये वर्टिकल मोशन वाला एग्जाम्पल है बच्चों, एनसीईआरटी में दे रखा है, वही कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, करेंगे हम वैसे, मैं सब कराऊँगा। उसके बाद यहाँ पे जो आता है बच्चों इलास्टिक एंड इनइलास्टिक कोलिजन, वाह, the most most important part भाई, यहाँ ही नहीं बल्कि आप नीट जेई का एग्जाम दोगे वहाँ आपके लिए भी सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, काफी फेवरेट टॉपिक होते हैं भाई, यहाँ से कई सारे एग्जाम पूछे, आ, कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जामों के अंदर, ठीक है। तो कोलिजन इन वन और टू डायमेंशन, ठीक है, यानी हेड ऑन कोलिजन आप इसे बोलते हो। अब इलास्टिक इन इलास्टिक है, तो ये सब आप पढ़ोगे जब चैप्टर डिटेल में तो आप समझ जाओगे। अब आ, आते हैं भाई बात सेवन चैप्टर की। अच्छा एक चीज और हम अगर हम देखें इसके अंदर, कहाँ गए हम, कहाँ गए, ये रहे, हम्म, work energy and power, work energy and power और सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स और ग्रेविटेशन, भाई तीनों चैप्टर को सत्रह नंबर में डाल दिया है, यानी हर एक चैप्टर आप देखोगे तो बच्चों छह छह नंबर के आसपास का आप समझ सकते हो, छह नंबर का आपका हर एक चैप्टर बैठेगा, ठीक है। अब बात करते हैं सेवन चैप्टर की, यानी कि जो फर्स्ट बुक के अंदर जो एक सबसे खतरनाक चैप्टर जो बच्चों को लगता है वो है सेवन चैप्टर। देखो बच्चों आ, लास्ट में कोई भसड़ मत, आ, भसड़ हो जाए, इससे अच्छा आप पहले से इसको पढ़ लेना, ठीक है। यानी कि कई बार बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, तो सबसे ईजीएस्ट टॉपिक में से एक है, कई सारे इसके अंदर कॉन्सेप्ट है बच्चों इसके अंदर, ठीक है। हालाँकि लेकिन चैप्टर बहुत ईजी है, ये एनालॉगी पूरा चैप्टर एनालॉगी है, ठीक है, पूरा चैप्टर एनालॉगी है। किसका एनालॉगी है बच्चे? जो पूरा चैप्टर जो एनालॉगी है बच्चों यहाँ पे, ये एक्चुअली में आपका जो आपने लीनियर ट्रांसलेशनल यानी लीनियर ट्रांसलेशनल जो आपने पढ़ा है मोशन, ट्रांसलेशनल का मतलब जो आप तीसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा इन चैप्टर में जो भी आप पढ़ते हो, पांचवा इवन छठा, इन, इन सब में जो भी आपने पढ़ा है अभी तक वो सब ट्रांसलेशनल है, ठीक है, ट्रांसलेशनल आप पढ़ते आए हो, ठीक है। यहाँ पे पूरा रोटेशनल है, ये ध्यान रखना। सेंटर ऑफ मास पढ़ोगे, ठीक है, दो पार्टिकल सिस्टम का हो गया। अच्छा, इन्होंने इस बार तीन पार्टिकल सिस्टम और एन पार्टिकल सिस्टम का syllabus से डिलीट कर दिया है बेटा। तो centre of mass of rigid body नहीं है भाई, है, है, ये रहा, ये रहा, इसमें आ जाएगा सारा। Centre of mass of a uniform rod, हाँ बिल्कुल है भाई, रिजिड बॉडी का भी है ना ये, टू डी थ्री डी और थ्री डी हो गया, एन बॉडी हो गया, सॉरी टू पार्टिकल सिस्टम है, three particle system, N particle, सब इसके अंदर आ जाएगा। थ्री और एन पार्टिकल सिस्टम इसी के अंदर आ जाएगा बच्चों, ठीक है। मोमेंटम कंजर्वेशन आप पढ़ोगे इसमें, सेंटर ऑफ मास नोशन पढ़ोगे आप इसमें, सेंटर ऑफ मास क्या होता है, ठीक है, ये सब आप इसके अंदर discus करने जाओगे, ठीक है, पढ़ोगे जब आप चैप्टर चैप्टर करोगे तब ये सब आप देख लोगे। उसके बाद यहाँ पे जो बच्चों आता है नेक्स्ट मोमेंट ऑफ फोर्स आता है, इसे हम बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं टॉर्क। मोमेंट ऑफ फोर्स का मतलब हो गया टॉर्क, ठीक है। कपल भी बोला जाता है भाई, ये फिजिक्स का कपल है, ठीक है। इसमें दो अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगते हैं तो एक कपल कहलाते हैं, है ना। वैसे कपल का आपने दिमाग देखा होगा, अपोजिट होते हैं एकदम भाई, पति कुछ और और, और लड़की पत्नी कुछ और कह रही है, या लड़का लड़की में कुछ और ही चल रहा है, कपल है तो उनका दिमाग ही उल्टा रहता है, पागल होते हैं एकदम सुसरे। Law of conservation of angular momentum, भाई कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम पढ़ोगे आप इसमें। एंगुलर मोमेंटम क्या होता है? तो एंगुलर मोमेंटम होता है एम वी आर करके, यानी आर क्रॉस पी पढ़ोगे सब। पी यहाँ पे लीनियर मोमेंटम है, आर यहाँ पे पोजीशन वेक्टर है। इसकी एप्लीकेशन आप पढ़ोगे, ठीक है। जैसे अर्थ रोटेट करती है, अगर यहाँ पे पोलर की जो आइस कैप है सारी मेल्ट हो जाए तो अर्थ के रोटेशन पे क्या असर पड़ेगा, ठीक है। और सेम यहाँ पे बैले डांस, जो बैलेट, एक बैलेट होता है, एक बैले डांसर वाला होता है, बैले डांसर, इन सब में भी आप पढ़ोगे तो यहाँ पे कहीं ना कहीं आपका इसके साथ साथ एक टॉपिक और आ, बन जाता है बच्चों, और वो है आ, आ, क्या कहते हैं, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। क्या बन जाता है? मोमेंट ऑफ इनर्शिया। यहाँ पढ़ोगे आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ये सब रेडियस ऑफ जायरेशन, ये सब आप इसके अंदर पढ़ोगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे values of moment of inertia, simple geometrical objects, कोई डेरिवेशन नहीं चाहिए। जैसे एक डिस्क है, एक रिंग है, ठीक है, या एक सॉलिड स्फीयर है, ठीक है, या फिर एक सिलेंडर है, तो इन सब का भी एक मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया एक्चुअली में क्या होता है, मास इनटू में जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है उसके स्क्वायर के मल्टीप्लीकेशन के बराबर होता है। चलो अब आते हैं final last chapter first book का, ठीक है भाई। यानी कि चैप्टर सेवन है, चैप्टर एट हो गया और चैप्टर सिक्स, ये तीनों चैप्टर हो गए बच्चों सत्रह मार्क्स का। कितने मार्क्स का? सत्रह मार्क्स का ये तीनों चैप्टर्स हैं। तो ग्रेविटेशन, इसमें क्या क्या है भाई? केपलर्स लॉ है पहली बात तो, है ना, ये बिल्कुल नया है जो आप पढ़ोगे अभी, है ना, ये एकदम नया आप पढ़ने वाले हो। केपलर्स लॉ पढ़ लिया आपने, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप।
हाँ, तो केपलर्स लॉ आपने पढ़ लिया। केपलर्स लॉ में तीन लॉ हैं इसमें। पहला तो इसके अंदर बच्चों है कि सारे प्लैनेट्स इलिप्टिकल पाथ में ऑर्बिट करते हैं, ठीक है। इसमें एपीहेलियन और पेरीहेलियन आप पढ़ोगे कुछ करके। दूसरा जो इसके अंदर है बच्चों, सेकंड लॉ में जो आता है यहाँ पे केपलर्स लॉ का, कि भाई आ, जो एरियल वेलोसिटी है D A by D T, ठीक है, ये कांस्टेंट होता है। एक ये पढ़ोगे आप इसके अंदर, ठीक है। यानी जो प्लैनेट्स होते हैं वो जो है प्लैनेट जो है उनका जो जितना एरिया वो स्वैप करते हैं इक्वल टाइम में वो इक्वल एरिया स्वैप करेंगे, ठीक है ना। क्योंकि आपको पता है सारे प्लैनेट्स ऐसे चक्कर लगाते हैं इलिप्टिकल ऑर्बिट में, किसके अनुसार, केपलर्स के अनुसार, ठीक है। ये हमारा सन हो गया प्यारा सा, और इसके आसपास प्यारी सी हमारी धरती है, ठीक है, धरती माँ हमारी, ठीक है। और इस ये इस सन के चारों तरफ जब ये घूमेगा तो ये ऐसे इलिप्टिकल पाथ में घूमेगा बच्चों, ठीक है। तीसरा जो इसके अंदर बच्चों लॉ आता है वो है टाइम। अब देखो जो सन और अर्थ के बीच में डिस्टेंस है, मान लो ये आर है, और अर्थ को जो टाइम लगेगा इसको परिक्रमा करने में, वो एक्चुअली में इस डिस्टेंस के आर क्यूब के प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है। तो T square is directly proportional to R cube. तो ये केपलर के तीन लॉ है बच्चों। उसके बाद यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन आ जाता है, है ना। तो यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन आप पढ़ोगे भाई, पढ़ा था ना आपने, F equal to G into M one M two by R square, ये नाइन्थ क्लास में था बच्चों, है ना। चलो इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट आता है बच्चों, अब वो वो है आपका, अगर मैं बोलूँ तो मैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। अब यहाँ पे दो है भाई, एक तो effect of altitude, effect of depth. अब दोनों के साथ जो एक्सेलरेशन होता है ना बच्चों, वो हमेशा डिक्रीज होती है, कम होती है, ठीक है। हमेशा एक्सेलरेशन डिक्रीज होगा, चाहे एल्टीट्यूड ले लो चाहे डेप्थ ले लो। इसका जो एक्सप्रेशन है ना एल्टीट्यूड के साथ एक्सेलरेशन का, जो new acceleration due to gravity है, एल्टीट्यूड के साथ जो इसका एक्सप्रेशन आता है बच्चों, वो आता है कुछ इस तरीके से, जी इंटू में R by R plus H का होल स्क्वायर। एक तो ये है, और इसी में एक एक्सप्रेशन बच्चों ये एल्टीट्यूड वाला है, कौन सा है, एल्टीट्यूड वाला है, ठीक है। एक एक्सप्रेशन याद है जी इंटू में one minus two H by R करके आता है एक एक्सप्रेशन। और भाई डेप्थ की बात करो, जी की वैल्यू डेप्थ के साथ जो वो भी घटती है, दोनों केस में घटेगी वैल्यू, और इसकी वैल्यू जो होती है one minus D by R ही होती है। मतलब अर्थ के नीचे अर्थ के नीचे गहराई डी पर जी की वैल्यू क्या है और अर्थ के ऊपर किसी ऊंचाई एच पर जी की वैल्यू क्या है, ये सब आप इस चैप्टर में पढ़ोगे। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी पढ़ोगे, यानी कि एक तरह से भाई जो भी प्लैनेट्स वगैरह हैं किसी हाइट पर है तो इस हाइट की वजह से इनमें कुछ एनर्जी स्टोर हो गई है, उसे हम क्या बोल रहे हैं, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। उसके बाद ग्रेविटेशनल पोटेंशियल आप पढ़ोगे और फाइनली आप एस्केप वेलोसिटी, मतलब एक तरह से ये आ, किसी भी ऑब्जेक्ट को अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से हमेशा के लिए बाहर भगाने के लिए स्पीड होती है। रॉकेट वगैरह में ये स्पीड यूज की जाती है बच्चों, और इसकी value under root G R होती है वैसे तो, ठीक है। और ये लगभग 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड होती है, टू जी आर के बराबर होती है, under root two G R के बराबर होती है एस्केप वेलोसिटी। एक होती है ऑर्बिटल वेलोसिटी, ऑर्बिटल वेलोसिटी इन्होंने दे रखी है, ठीक है। ऑर्बिटल वेलोसिटी इन्होंने डिलीट नहीं किया कर रखी है, ऑर्बिटल वेलोसिटी भी इन्होंने दे रखी है। ऑर्बिटल वेलोसिटी मतलब किसी भी प्लानिट के ऑर्बिट में किसी ऑब्जेक्ट को या फिर अनादर जो आर्टिफिशियल प्लैनेट्स हैं या सैटेलाइट है उसको आ, क्या कहते हैं सेटल करने के लिए, ठीक है, स्टेबलाइज करने के लिए जितनी मिनिमम स्पीड चाहिए उसे हम ऑर्बिटल स्पीड बोलते हैं। तो ये अंडर रूट जी आर के बराबर होता है, यानी इसकी वैल्यू 8.1 या 2, 8.12 के आसपास होता है, 8.1 8.2 किलोमीटर पर सेकेंड। ज़्यादा अंतर नहीं होता है, बस रूट टू का अंतर होता है दोनों में, ऑर्बिटल स्पीड और एस्केप वेलोसिटी में। चलिए अब भाई ये जो तीन चैप्टर हो गए ना, कौन कौन से, सेवन, एट और सिक्स, ये तीनों के तीनों चैप्टर सत्रह मार्क्स का है ना, तो इस बात का ध्यान रखना। अब जो नेक्स्ट चैप्टर बच्चों आप पढ़ने जा रहे हो वो है मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ सॉलिड्स। जो अगला चैप्टर है वो बच्चों मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड आप पढ़ोगे। अब इसमें क्या पढ़ोगे आप, अच्छा एक चैप्टर में डिलीट क्या है, देखो इन्होंने एक तो पोलर और क्या कहते हैं जियो स्टेशनरी सैटेलाइट डिलीट कर दिया है, इन्होंने इस बार ये टॉपिक नहीं रखा। और इसमें जो डिलीट हुआ है पोटेंशियल एनर्जी तो है भाई प्लैनेट्स वगैरह सबकी, टाइम पीरियड वगैरह ये सब जो है वो भी आपको करना पड़ेगा, वो इंटरनल है, ठीक है, डिलीट नहीं है, वो सब इंटरनल है। तो इन्होंने पोलर और जियो स्टेशनरी सैटेलाइट डिलीट कर रखा है, बाकी सब तो आपके syllabus में है, ठीक है। चलो अब बात करते हैं यहाँ पे मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ, यानी कि मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ सॉलिड की। सबसे पहले इसमें आपका जो आता है इलास्टिसिटी, डेफिनेशंस होगी बेसिक सारी बच्चों, स्ट्रेस स्ट्रेन रिलेशनशिप होगा, ठीक है ना। हुक्स लॉ पढ़ोगे, हुक्स लॉ आप सिक्स चैप्टर पढ़ोगे और यहाँ पे भी पढ़ोगे, ये हुक्स लॉ होता है, योंग्स मॉडुलस है इसके अंदर, ठीक है, बल्क मॉडुलस है इसमें, शियर मॉडुलस पढ़ोगे, क्वालिटेटिव आइडिया केवल पॉइजन्स रेशियो और इलास्टिक एनर्जी पढ़ोगे।
अच्छा, इन्होंने इस बार इलास्टिक एनर्जी का कॉन्सेप्ट ऐड किया है, पिछली बार शायद नहीं था ये, ठीक है, इस बार इन्होंने ऐड कर दिया है। बच्चों ऐसे तीन नंबर तक का ही सवाल आता है, तीन नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इससे ज़्यादा नहीं पूछे जाता है। अगर हम देखें इसका जो वेटेज है, आ, इसका जो वेटेज है बच्चों, इसका वेटेज, इसका वेटेज, इसका जो वेटेज है बच्चों बीस नंबर का ये, यानी कि कितने चैप्टर है यहाँ पे, ओ भाई के काइनेटिक थ्योरी तक बीस नंबर का है। माय गॉश, अरे इतने सारे चैप्टर बीस नंबर के। और बच्चों आपको मैं बताऊंगा इस चैप्टर के एक, मतलब आप बोलोगे सर ये क्या बोल रहे हो आप, सच बता रहा हूं मैं आपको, मैं दिखाता हूं इस चैप्टर के बारे में। और हम्म चलिए, अच्छा मैकेनिकल प्रॉपर्टी में आप क्या क्या पढ़ोगे, pressure due to fluid column पढ़ोगे, ठीक है, इसमें पास्कल लॉ आ जाता है। पास्कल लॉ में होता है कि भाई जो प्रेशर होता है किसी भी, कोई भी ऑब्जेक्ट फ्लूइड में है, फ्लूइड में दो बच्चे, फ्लूइड दो तरह के होते हैं, एक होता है इसमें लिक्विड, ठीक है, और दूसरा एयर फ्लूइड होता है, दो फ्लूइड्स होते हैं। पास्कल लॉ में पढ़ोगे जो प्रेशर होता है किसी भी ऑब्जेक्ट में, अगर पानी के अंदर है या किसी फ्लूइड में, तो चारों तरफ से जो इस पर प्रेशर एक्सर्ट होगा, ठीक है बच्चों, वो सेम होगा, वो कांस्टेंट होगा। इसकी एप्लीकेशन है हाइड्रोलिक लिफ्ट और हाइड्रोलिक ब्रेक्स। आप लोग कई बार गए होंगे बाइक धुलवाने के लिए, तो बाइक धुलवाने के लिए वो क्या करते हैं, हाइड्रोलिक लिफ्ट का इस्तेमाल करते हैं बाइक धोने के लिए, ठीक है, या गाड़ी उठाने के लिए हाइड्रोलिक लिफ्ट का यूज किया जाता है, या बड़े-बड़े जो बंदरगाह होते हैं ना, यानी पोर्ट जो होते हैं बच्चों, बड़े-बड़े बंदरगाह पे एक्चुअली में क्या होता है, बड़े-बड़े बंदरगाह पे जहाज़ों को, जहाज़ों से सामान उठाने के लिए, जहाज़ों को उठाने के लिए क्या करते हैं, हाइड्रोलिक लिफ्ट का इस्तेमाल करते हैं। नीचे क्या होता है, पानी होता है, और यहाँ पे क्या करते हैं, एक प्लेटफॉर्म बना देते हैं, यहाँ पे आके जहाज खड़ा हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, एक, एक हल्का सा यहाँ पे एक आप ये कह सकते हो कि भाई लीवर कह सकते हो, या यहाँ पे आप कह सकते हो यहाँ पे प्रेशर एग्जर्ट किया जाता है, ये बटन होता है, ठीक है, यहाँ से इसको यहाँ पे प्रेशर एग्जर्ट किया जाता है, फोर्स लगाया जाता है यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या होता है, जो प्रेशर यहाँ पे लगेगा, ये सारा प्रेशर इन सरफेस पे जो है बराबर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, जिसकी वजह से इस पर फोर्स लगेगा और ये इतना जो कई हजारों टन का जो जहाज होता है, बड़े छोटे से फोर्स के, फोर्स के कारण ही ये एक्चुअली में ऊपर लिफ्ट हो सकता है। इसे हम हाइड्रोलिक लिफ्ट बोलते हैं। ऐसे बच्चों हाइड्रोलिक ब्रेक्स होता है, जो गाड़ियों में जो, जो ब्रेक्स यूज किए जाते हैं गाड़ियों के अंदर, ठीक है, उसमें हाइड्रोलिक्स ब्रेक्स यूज किए जाते हैं। यानी कि यहाँ पे क्या होता है, ठीक है, यहाँ पे होता है ब्रेक्स। जैसे पे ब्रेक्स अप्लाई किए जाते हैं, जो फ्लूइड्स होता है सारा फ्लूइड्स इन पाइपों के थ्रू होते हुए इन चारों पहियों के आसपास पहुँच जाता है, इन चारों पहियों के जो कॉलम होते हैं उसमें पहुँच जाता है, जिसकी वजह से इन पे एक प्रेशर एग्जर्ट होता है और यहाँ पे जो सॉकर वगैरह होता है जिससे इनको रोका जाता है, ठीक है, यूज किया जाता है ब्रेक्स लगाने के लिए, वो इन पे का, का, चा, चारों कारों चारों कारों के जो जो चारों पहियों पे बराबरी ये फोर्स लगता है, उसके बाद यहाँ पे गाड़ी रुक जाती है। यही हाइड्रोलिक ब्रेक्स है बच्चों। हाँ डिटेल पढ़ लेना, अभी तो बस मैं ऊपर ऊपर समझा रहा हूँ syllabus क्या है आपका। फिर आता है यहाँ पे effect of gravity on fluid pressure, ठीक है भाई, फ्लूइड प्रेशर पे ग्रेविटी का क्या असर है, मतलब कोई बॉडी अगर मान लो कोई गोताखोर अगर पानी के अंदर जाता है, समुद्र के अंदर जाता है, ठीक है, दस हजार फीट या दस फीट या बीस फीट या एक सौ सौ मीटर नीचे जाता है, तब उस पे यहाँ पे कितना जो है ग्रेविटी एक्ट करती है। तो भाई ग्रेविटी एक्ट करने के लिए ये होता है मास, ये जो होता है ये हम कह सकते हैं ये प्रेशर होता है, ये जो एम जी एच है ये ये तो हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी हो गया, ठीक है। ऐसे बच्चे जो प्रेशर होता है ना, इसी से रिलेटेड इसका एनालोगस आप कह सकते हो, तो रो जी एच होता है। ये प्रेशर है जो ग्रेविटी पे डिपेंड करता है। Pressure is directly proportional to gravity, pressure is directly proportional to H और pressure is directly proportional to rho भी होता है, ठीक है। रो मतलब भाई अलग अलग मटेरियल के लिए प्रेशर अलग की वैल्यू डिफरेंट हो जाती है, इससे इन तीनों क्वांटिटी पे डिपेंड करता है। विस्कोसिटी आ जाती है भाई यहाँ पे, इसे हम बोलते हैं फ्लूइड फ्रिक्शन। विस्कोसिटी को हम बोलते हैं फ्लूइड फ्रिक्शन, क्या बोलते हैं इसको हम, फ्लूइड फ्रिक्शन बोलते हैं। स्टोक्स लॉ आ गया इसके बाद बच्चों, स्टोक्स लॉ मैंने बताया था six pi R eta V, ठीक है, इसे स्टोक्स लॉ बोलते हैं। ये बादल बनने की इक्वेशन है, ठीक है, इक्वेशन ऑफ क्लाउड है ये। चलो टर्मिनल वेलोसिटी आ जाएगी भाई, जैसे पैराशूट नीचे आता है, ठीक है ना, छतरी अगर ऊपर से आप फेंक दो, छतरी जिस तरीके से नीचे लुढ़क रही है, गिर रही है, लहरा रही है, गुब्बारा गुब्बारा उड़ रहा है, उन सब में एक्चुअली में टर्मिनल वेलोसिटी आ जाता है, ठीक है। तो ये सारे जो कॉन्सेप्ट होते हैं, जैसे ड्रॉपलेट्स हो गया, उसमें जब ड्रॉपलेट जिस स्पीड से नीचे की तरफ लैंड कर रहा होता है, उसमें भी बेटा टर्मिनल वेलोसिटी का ही रोल है। स्ट्रीमलाइन टर्बुलेंट फ्लो पढ़ोगे, ठीक है। स्ट्रीमलाइन का मतलब क्या होता है, एक तो भाई आपने देखा होगा जब जबकि जब भी किसी नदी में पानी अगर बहता है तो पानी एकदम स्मूथली बहता है, ठीक है। और उसी अगर मान लो पानी किसी पत्थर से ऑब्स्टिकल से टकरा जाता है तो इसमें छपाक से ऐसे पीछे की तरफ पानी जो है उछलना शुरू कर देता है, जिसे हम बोलते हैं टाइड्स, है ना, लोअर टाइड्स अपर टाइड्स आपने पढ़ा होगा। ये टर्बुलेंट फ्लो का एक एग्जाम्पल है। क्रिटिकल वेलोसिटी पढ़ोगे बच्चों, क्रिटिकल वेलोसिटी का मतलब ये वो वेलोसिटी है जब इस वेलोसिटी के मिनिमम मैक्सिमम बोल सकते हो, और इसके बियॉन्ड जो फ्लूइड है वो इस टर्बुलेंट बन जाता है, ठीक है, स्ट्रीमलाइन से टर्बुलेंट फ्लूइड बन जाएगा, इसे हम बोलते हैं क्रिटिकल वेलोसिटी। फिर आप बच्चों बर्नौलीज थ्योरम पढ़ोगे। बर्नौलीज थ्योरम में क्या होता है, एक तरह से law of conservation of energy पे बेस्ड ये थ्योरम है, ठीक है। बर्नौलीज प्रिंसिपल भी हम इसको बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, बर्नौलीज प्रिंसिपल। इसके अनुसार क्या होता है, जो प्रेशर एनर्जी होती है, ठीक है, और जो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी होती है half rho V square, okay, और जो पोटेंशियल एनर्जी होती है यानी रो जी एच, ठीक है, ये सब क्या होता है, कांस्टेंट होता है। ये सब क्या यहाँ पे कांस्टेंट। अच्छा, ये तीनों के तीनों फॉर्मूले प्रेशर के हैं बच्चों, ठीक है। पर यूनिट वॉल्यूम भी इसके अंदर आ जाता है, ठीक है। इसके अंदर आप देखते हो कोई भी एक पाइप है इस तरीके से, छोटा मोटा मुंह इसका कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पर और यहाँ पर जो टोटल यहाँ पे एनर्जी होगी पर यूनिट वॉल्यूम वो क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। ये आपका बर्नौलीज थ्योरम हो गया। इसके बाद बच्चों आती है इसकी सिंपल एप्लीकेशन। अब एप्लीकेशन में क्या क्या है यहाँ पे, एप्लीकेशन में आप देखोगे जैसे एक तो इसमें मैग्नस इफेक्ट है, एक तो इसके अंदर आप पढ़ोगे मैग्नस इफेक्ट आप पढ़ोगे। मैग्नस इफेक्ट में ये होता है जैसे आ, इसमें एक बॉल का एग्जांपल है इसके अंदर, ठीक है, या फिर जो आपने फर देखा होगा ना, फर आपने देखा है, फर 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 की बात कर रहा हूं मैं, ये फर होता है जो, जो पक्षियों का, चूहा बना दिया मैंने तो, जो पक्षियों का वो निकल, जो पंख होते हैं पक्षियों के, उसे हम फर बोलते हैं ना, उसे हम फर बोल सकते हैं, ठीक है। और जो झोपड़ पट्टियाँ होती हैं या टीन वगैरह होती हैं, उसका केवल ऊपर वाला हिस्सा उड़ जाता है, ठीक है, बाकी नीचे वाला हिस्सा नहीं उड़ता है। तो ये सब एक्चुअली बर्नौलीज थ्योरम के प्रिंसिपल पे ही बेस्ड है। अच्छा, इसमें प्रिंसिपल में वेंचुरीमीटर भी आ जाता है, और एक और है वेंचुरीमीटर इसी के अंदर आ जाता है भाई बर्नौलीज प्रिंसिपल में। चलो, एक सरफेस एनर्जी, सरफेस टेंशन आप पढ़ोगे। सरफेस टेंशन का मतलब होता है भाई कि जो फ्लूइड्स होते हैं ना, वो अपने मेम्ब्रेन को स्ट्रेच करते हैं, सिकुड़ना शुरू करते हैं इस तरीके से, यानी सरफेस पे उनके फोर्स लगता है, तो जो ड्रॉपलेट बनता है, चाहे वो स्फेरिकल बन रहा हो, चाहे थोड़ा डम्बल बन रहा हो, इस तरीके से चिपटा हुआ बन रहा हो, ठीक है, ये सब बेटा सरफेस टेंशन की वजह से ही होता है, ठीक है। यहाँ पे सरफेस टेंशन क्या होता है, जो सरफेस होता है उसको सिकुड़ने की कोशिश करता है, ठीक है, ताकि एनर्जी को मिनिमाइज किया जा सके, ठीक है, और एनर्जी को मतलब कम, मिनिमाइज का मतलब कम से कम खर्च किया जा सके, सरफेस कॉन्टेक्ट को ये कम कर देता है, ठीक है, और ये और मैक्सिमम वॉल्यूम इसका हो जाए, ठीक, इस तरीके से ये कुछ करते हैं, सरफेस टेंशन काम करता है। एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट वही है कि भाई जो सरफेस टेंशन का जो टेंजेंट है ये सरफेस के साथ कितने डिग्री का एंगल बना रहा है, इसे हम बोलते हैं एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट, ठीक है। फिर एक्सेस प्रेशर पढ़ोगे अक्रॉस द कर्व्ड सरफेस, यानी कि एक सॉप के अंदर, ठीक है, सॉप के अंदर हो गया, या एयर बबल है, एयर बबल के अंदर, ठीक है, कितना एक्सेस प्रेशर है इनसाइड, मतलब जो जो बबल होते हैं उसके अंदर भी जो पार्टिकल्स होते हैं वो प्रेशर एक्सर्ट करते हैं। तो इसे हम क्या बोल रहे हैं बच्चों, एक तो अंदर की तरफ प्रेशर, एक बाहर की तरफ प्रेशर, ठीक है। तो जो एक्सेस प्रेशर है वो क्या है, वही हम इसके अंदर discus करेंगे। चलिए अगला टॉपिक है इसमें एक्सेस प्रेशर हो गया, curves, application of surface tension, ideas of drops, bubbles और कैपिलरी राइज। पिछली बार भी ये था syllabus में, लेकिन कुछ कुछ स्कूल इनको भी डिलीट कर देता है। अच्छा, इसमें डिलीट क्या है बच्चों, देखो इसमें कुछ भी डिलीट नहीं कर रखा है। और ये चैप्टर टोटल कितने मार्क्स का चैप्टर है, टोटल 20 नंबर का चैप्टर है, जिसमें आपका आ, एक तो 9 चैप्टर आ जाता है, 10 चैप्टर आ जाता है इसके अंदर, 9, 10 और 11, 9, 10, 11, 12, ठीक है, और 13। टोटल यहाँ पे 5 चैप्टर है। पाँचों चैप्टर कितने मार्क्स के, 20 नंबर का है। देखो 9 चैप्टर 3 नंबर का है, ठीक है, यही लेट कर लो, बता रहा हूं मैं। और जो यहाँ पे 10 चैप्टर है बच्चों, मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ फ्लूइड्स, यानी एमपीएफ, एमपीओएफ आप कह सकते हो। तो ये जो चैप्टर है बच्चों, ये कम से कम आप लेट करके चल लो कि भाई 8 नंबर का, ये चैप्टर 8 मार्क्स का होगा, ठीक है। थर्मल प्रॉपर्टी ऑफ मैटर्स आप लेट करके चल लो 5 मार्क्स का। और जो आ, क्या कहते हैं इसका जो नेक्स्ट चैप्टर है थर्मोडायनेमिक, ये भी आप मान लो 3 नंबर, 5 नंबर का ये भी लेट करके चल लो। थर्मल प्रॉपर्टी 5 नंबर का मत मानो वैसे तो, आ, इसको आप 3 नंबर का लेट करके चलो। थर्मल प्रॉपर्टी 3 नंबर का ही आ सकता है वैसे, इससे न्यूमेरिकल आता है, इससे जनरली क्या पूछा गया अभी तक, न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल ही आता है इससे जनरली। चलो पहले इसको हम discus कर लेते हैं, है क्या इसके ऐसे। नेक्स्ट चैप्टर जो बच्चों है थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर है। अब इसमें आप क्या क्या पढ़ोगे, हीट पढ़ोगे, हीट क्या होता है, ठीक है, हीट पढ़ोगे आप इसके अंदर, टेम्परेचर पढ़ोगे, थर्मल एक्सपेंशन पढ़ोगे, thermal expansion of solids, liquid and gases पढ़ोगे, एनामोलस एक्सपेंशन ऑफ वाटर, ये देखो भाई एनामोलस एक्सपेंशन का मतलब चार डिग्री, चार डिग्री से ऊपर अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो भाई वाटर क्या करेगा, मतलब चार डिग्री से कम अगर टेम्परेचर होता है, चार डिग्री से अगर कम होता है टेम्परेचर, तो यहाँ पे वाटर एक्सपेंड करता है बच्चों।
वाटर क्या करेगा, एक्सपेंड करेगा। तो आपने इसका एग्जांपल नॉर्मल सा मैं देता हूँ आपको। जैसे आप बोतल के अंदर क्या करते हो, आप पानी जमाते हो, आपने फ्रिज के अंदर बोतल रख दी पानी भर के, ठीक है। तो फ्रिज के अंदर जब इस पानी को रख दोगे आप, बोतल भरी हुई, जो पानी से भरी बोतल है, तो देखना बच्चों ये जब आप ढक्कन खोलते हो इसका, तो यहाँ पे अचानक से जो वाटर है बाहर निकलता है, ठीक है। और बर्फ देखना इसके ऐसे ऊपर ऊपर फैली हुई मिलेगी आपको हल्की सी। अगर आप किसी कटोरे में बर्फ को जमाते हो, ठीक है, पानी भरकर, तो देखना बर्फ जो है ना इस कटोरे से बाहर आ जाता है हल्का सा। नोटिस करना, नहीं तो आज जाके देखना जरा। तो बच्चों ये यही है, ये जो हम कह रहे हैं एनामोलस एक्सपेंशन ऑफ वाटर। तो चार डिग्री से कम टेम्परेचर पर जो पानी है, ठीक है, वो एक्सपेंड करना शुरू कर देता है, आप ये कह सकते हो वाटर जो है। और आप कह सकते हो कि यहाँ पे जिसकी डेंसिटी होती है फोर डिग्री सेल्सियस पे सबसे ज़्यादा होती है, बिल्कुल फोर डिग्री सेल्सियस पे डेंसिटी जो होती है वाटर की सबसे ज़्यादा होती है। उसके बाद यहाँ पे स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी पढ़ोगे आप, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या होता है, ठीक है। उसके बाद सीपीसीवी का relation, change of state, latent heat of capacity आप पढ़ोगे, हीट ट्रांसफर, कंडक्शन, अच्छा कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन आपने पढ़ा होगे तीन। हीट को हम तीन तरीके से ट्रांसफर कर सकते हैं, एक तो भाई टच करके, एक तो मैटर को ट्रांसफर करके, और दूसरा यहाँ पे लाइट के थ्रू, ठीक है। थर्मल कंडक्टिविटी पढ़ोगे, फिर ब्लैक बॉडी रेडिएशन का क्वालिटेटिव आइडिया, फिर वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ पढ़ोगे और स्टीफन्स लॉ पढ़ोगे। देखो बच्चों इन सब में इन्होंने डिलीट क्या कर दिया इस चैप्टर में, जो यहाँ पे इस बार डिलीट है वो है Newton's law of cooling, Newton's law of cooling. अब बताओ आप आगे जाके एग्जाम दोगे जब नीट का, जेई का, सी यू ई टी का, भाई ये सारे एग्जाम, एग्जाम जब आप आगे जाके दोगे और आपसे जब इससे रिलेटेड सवाल आ जाएगा तो आप नील बट्टा सन्नाटा हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि भाई सिलेबस तो सरकार ने डिलीट करवा दिया है। आपको अगर सरकार थोड़ी ना बनाती है सिलेबस बेटा, ऑर्डर तो उन्हीं का चलता है, उनके बिना कुछ नहीं हो सकता। जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन होते हैं ना, एम ओ ई बोलते हैं हम इसे, तो एजुकेशन मिनिस्टर, उनके कंसल्ट के बिना कुछ नहीं हो सकता। ओके चलो अगला जो टॉपिक है बच्चों वो है थर्मोडायनेमिक। आहा, ये तो मेरा ही फेवरेट एक चैप्टर है, ठीक है। और इसमें देखते हैं क्या क्या डिलीट है क्या क्या नहीं है। तो भाई केमिस्ट्री में और फिजिक्स में ऑलमोस्ट सेम ही होता है ये। केमिस्ट्री और फिजिक्स में ऑलमोस्ट सेम होता है, कोई ज़्यादा अंतर नहीं होता इसमें, ये ध्यान रखना बच्चों। तो थर्मल इक्विलिब्रियम, इसकी डेफिनेशन, थर्मल इक्विलिब्रियम क्या होता है भाई, टेम्परेचर बराबर हो जाता है, ठीक है। जीरो एथ लॉ इसके अंदर आप पढ़ोगे कि भाई अगर एक बॉडी इस बॉडी के साथ थर्मल इक्विलिब्रियम में है, इनका टेम्परेचर बराबर है, और यही ए बॉडी सी के साथ यानी कि इक्वल टेम्परेचर पर है, तो यहाँ पे जो ए और बी है, ए और सी, बी और सी, सॉरी, बी और सी का भी टेम्परेचर क्या होगा, बराबर होगा। यही थर्मल इक्विलिब्रियम है, ये जीरो एथ लॉ है। हीट की definition, work, internal energy, first law of thermodynamic पढ़ोगे आप, ठीक है। तो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक में जो था, तो ट्रांसफर, चेंज इन एनर्जी है, इंटरनल एनर्जी जितनी चेंज हो रही है पी इंटू में डेल्टा वी, ये आपका फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक है। फिर सेकंड लॉ ऑफ में आप पढ़ोगे दो स्टेटमेंट यहाँ पे, एक क्लाउजियस स्टेटमेंट है, ठीक है, और एक प्लैंक, प्लैंक स्टेटमेंट है। दो स्टेटमेंट आप इसके अंदर पढ़ोगे। वैसे सेकंड लॉ में बहुत सारी डेफिनेशंस हैं। ये रेफ्रिजरेटर और हीट इंजन से रिलेटेड है ये, ठीक है। कोई भी इंजन परफेक्टली आइडियल नहीं हो सकता, ठीक है। कोई भी रेफ्रिजरेटर जो है लो टेम्परेचर हाई टेम्परेचर की तरफ हीट फ्लो नहीं कर सकता, ठीक है। हीट हमेशा हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ ही मूव कर सकती है। गैसेस स्टेट ऑफ मैटर है, कंडीशन ऑफ जो यहाँ पे जो कंडीशन है, यहाँ पे जो कंडीशन है गैसेस स्टेट की वो है isothermal, adiabatic, reversible, irreversible, cyclic process, ये सब आप पढ़ोगे। यहाँ पे वर्क डन भी आ जाएगा। यहाँ से इंपॉर्टेंट डेरिवेशन आ जाती है बच्चों, ठीक है। एक तो वर्क डन बाय आइसोथर्मल हो गया, ठीक है, और एक है वर्क डन बाय एडियाबैटिक। इसमें आप मेयर्स फॉर्मूला भी यूज करोगे, CP minus CV equal to R, ये मेयर्स फॉर्मूला है। आइडियल गैस इक्वेशन से रिलेट करके इसको बनाया जाता है। चलो अगला इसके अंदर behaviour of perfect and kinetic theory of gas. बच्चों ये भी चैप्टर आप तीन नंबर का लेट करके चलो, तीन नंबर का चैप्टर है। देखो मैं बताता हूँ एक बार और, नाइन चैप्टर जो है तीन मार्क्स का है, और उसके बाद जो टेन चैप्टर है बच्चों आठ नंबर तक का समझ के चलो। जो इलेवन चैप्टर है यहाँ पे थर्मल प्रॉपर्टी ऑफ मैटर, आ, ये आप तीन नंबर का ये भी लेट करके चलो, ठीक है। तीन आठ ग्यारह और तीन कितना हो गया, तीन आठ ग्यारह और तीन फोर्टीन, फोर्टीन मार्क्स का हो गया ना। आ, आप इसको ना आठ मत लेट करो, इसे आप छः तक लेट कर लो, तो तीन छः नौ तीन बारह, आठ नंबर बचा। अब जो बारहवां चैप्टर है थर्मोडायनेमिक्स, वो पाँच नंबर का लेट करके चलो, और ये थर्टीन जो है तीन नंबर का। देखो ऊपर नीचे हो सकता है ये, ऐसा नहीं कि ये फिक्स्ड है, क्योंकि इन्होंने पूरा आ, जो है ग्रुप में ग्रुप वाइज करके syllabus दे रखा है। इन्होंने इंडिविजुअली किसी का नहीं बताया इतने मार्क्स का है, वेटेज इतने मार्क्स का है। तो थर्टीन चैप्टर काइनेटिक थ्योरी है, मतलब इसे हम बोलते हैं theory of kinetic energy, theory of kinetic energy of particle. आप इसको ऐसे समझो। सबसे पहले equation of state of perfect gas है, equation of state of perfect gas PV equal to nRT, यही होती है भाई, ठीक है। Work done in compressing gas होगा, ठीक है। Kinetic theory of gases, assumption, concept of pressure, pressure energy बोल सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे काइनेटिक इंटरप्रिटेशन ऑफ टेम्परेचर है यहाँ पे, कि किस तरह से काइनेटिक एनर्जी टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। Root mean square speed of gas है, मॉलिक्यूल्स डिग्री ऑफ फ्रीडम आप पढ़ोगे यहाँ पे। डिग्री ऑफ फ्रीडम में आ, तीन भी होती है, पाँच भी होती है, सात भी होती है, छः भी होती है, ये सब आप इसके अंदर पढ़ोगे, ठीक है। Law of equipartition principle, statement only, कोई डेरिवेशन नहीं, नो डेरिवेशन, इसकी कोई डेरिवेशन आपको नहीं पढ़नी है। एप्लीकेशन पढ़ने में स्पेसिफिक कैपेसिटी की, concept of mean free path, वाह ये बड़ा अच्छा है, इसकी डेरिवेशन भी बहुत अटपटी सी डेरिवेशन बट लेकिन हो जा अच्छा अच्छे से हो जाता है। और उसके बाद अवोगैड्रो नंबर है बच्चों। चलो अगला जो इसके अंदर है ऑसिलेशन एंड वेव्स है, ठीक है। फोर्टीन चैप्टर जो यहाँ पे भाई ऑसिलेशन का है। पीरियोडिक मोशन पढ़ोगे उसमें, टाइम पीरियड पढ़ोगे, frequency, displacement, function of time, periodic function क्या होता है और उनकी एप्लीकेशन क्या है। सिंपल हार्मोनिक मोशन पढ़ोगे, ठीक है। यहाँ से टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, यानी कि फेज क्या है, ऑसिलेशन ऑफ लोडेड स्प्रिंग क्या होगी, रिस्टोरिंग फोर्स क्या है, फोर्स कांस्टेंट क्या है, energy in SHM, kinetic potential energy, simple pendulum, derivation of expression of its time period, ये सब आप इसके अंदर पढ़ोगे। अब इसमें जो इंपॉर्टेंट बच्चों पढ़ना है आपको, अच्छा इन्होंने इस बार इन्होंने क्या कर दिया, इन्होंने सिंपल में है जो काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी है ना, इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट यही होता है, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक ये है।
ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। और एक पेंडुलम वाला पढ़ लेना, वरना ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है, ये तीन नंबर से पाँच नंबर में पूछा गया एग्जाम में। चलो आखिरी टॉपिक है वेव्स, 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 वेव्स। अब इसमें दो तरह की वेव होती है, एक ट्रांसवर्स और एक लॉन्गिट्यूडिनल। ट्रांसवर्स वेव जैसे लाइट क्या है, एक लाइट एक ट्रांसवर्स वेव है, ठीक है, मतलब लाइट इस तरीके से ट्रेवल करती है इस फॉर्म में, साइनोसॉइडल वेव आप कह सकते हो। हालाँकि वेव तो सारी ऐसी होती है, ठीक है। तो लाइट में क्या होता है भाई, कंप्रेश, लाइट में जो होता है, ट्रफ और क्रेस्ट होता है, और कंप्रेशन और रेयरफैक्शन बनता है लॉन्गिट्यूडिनल वेव में। जैसे साउंड, साउंड एक लॉन्गिट्यूडिनल वेव है यहाँ पे। अब यहाँ पे स्पीड ऑफ ट्रैवलिंग वेव पढ़ोगे, displacement relation of progressive wave पढ़ोगे। अच्छा, दो तरह की वेव पढ़ोगे आप यहाँ पे, स्टेशनरी एक तो, और एक हो गई ट्रैवलिंग। दो तरह की वेव पढ़ोगे आप, एक स्टेशनरी हो गया, एक ट्रैवलिंग वेव हो गया। ट्रैवलिंग को हम प्रोग्रेसिव वेव भी बोलते हैं। स्टेशनरी वेव में आपका जो आता है, इसमें जो टू वेव, दो वेव होती हैं, जो दो वेव्स जो होती हैं वो सुपर इम्पोज हो जाती है, सुपर इम्पोज हो जाती है। स्ट्रिंग्स, स्टैंडिंग वेव्स, हाँ अच्छा, इसको हम इस स्टैंडिंग वेव्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम? स्टैंडिंग वेव। इन दोनों दो स्टैंडिंग और प्रोग्रेसिव वेव में क्या डिफरेंस है, आप ये इक्वेशन से डिटरमाइन कर सकते हो, ठीक है। फिर ऑर्गन पाइप है, ऑर्गन मतलब बांसुरी आप कह सकते हो इसको। फंडामेंटल मोड, हार्मोनिक, और इसका बीट्स पढ़ोगे आप। बीट्स आपने पढ़ा होगा ना, दुक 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 दुक, तो ये जो बीट्स आप पढ़ोगे वो भी इसके अंदर आ जाएगा। तो बच्चों ये तो आपका हो गया पूरा इलेवेंथ क्लास का लेखा चिट्ठा, जो आपको पता होना चाहिए, और अगर नहीं पता है तो भाई पता कर लो, ठीक है। ये प्रैक्टिकल्स वगैरह देख लेना, यहाँ पे ये सारे प्रैक्टिकल्स हैं। रिकॉर्ड ऑफ आर्ट प्रैक्टिस कम से कम होने चाहिए हर एक सेक्शन से, ठीक है। ये प्रैक्टिकल की लिस्ट भी होती है, हम लोग ये भी छोड़ देते हैं ना, देखो यहाँ पे प्रैक्टिकल की लिस्ट भी है बच्चों, ठीक है। ये सारे प्रैक्टिकल है, regular lamina using screw gauge वगैरह, ये सारे प्रैक्टिकल की लिस्ट है आपकी। एक्टिविटीज़ भी है बच्चों, ये रहा, ये एक्टिविटीज़ हैं यहाँ पे, लिस्ट काउंट वगैरह निकालना सीखोगे यहाँ पे। चलो ये है कि वहाँ पे डिलीट किया तो यहाँ पे कुछ ऐड ऑन कर रखा है, तो यहाँ पे आप सीख लेना, छोड़ना मत, ठीक है। योंग्स मॉडुलस निकालना, ठीक है, ये सब देख लेना आप, ये सारे प्रैक्टिकल्स आपकी एक्टिविटीज हो जाएंगी यहाँ से रिलेटेड। उसके बाद यहाँ पे देखो, आ, जो बच्चे विजुअली इम्पेयर्ड है बेचारे, जो देख नहीं सकते, ठीक है, पार्शियली ब्लाइंड है, ठीक है, तो उनके लिए भी cbse, आ, syllabus लॉन्च करती है, तो उनके लिए भी कुछ है, जैसे प्रैक्टिकल की लिस्ट है यहाँ पे, उन्होंने प्रैक्टिकल की लिस्ट दे रखी है।
ठीक है, तो ये सारे syllabus है आपका। ये कुछ किताबों के नाम है यहाँ पे, जैसे किताबों के नाम हो गया physical part, text book for class 11 published by NCERT, ऐसे ही पार्ट 2 क्लास 11, ठीक है, फिर लेबोरेटरी मैनुअल हो गया published by NCERT, list of other related books manuals brought out by NCERT, consider multimedia also, जैसे यूट्यूब और अपने क्रेजी सर के चैनल यूट्यूब Crazy4physics को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। मल्टीमीडिया यहाँ पे नाम आ गया बच्चों, तो हम भी यहीं पर हैं। तो बच्चों ये हो गया 11th class का 2023 और 24 का syllabus, ठीक है। तो पूरे साल भर का लेखा चिट्ठा है, जन्म कुंडली है, आप जानते रहो, पढ़ते रहो, ठीक है। पूरे साल भर यही आपको पढ़ना है, इसी को घिसना है और रेगुलरिटी बनाए रखो, कॉन्टिन्यूटी बनाए रखो, ठीक है, क्योंकि अगर ये नहीं रहेगी तो कोई फायदा नहीं है किसी चीज़ को जानने का, समझने का। और लर्निंग हमेशा इफेक्टिवली बनी रहे, इसका एक सोल्यूशन ये है कि आप ऑल टाइम कुछ ना कुछ सीखते रहें, अच्छी चीज़ें, गलत नहीं, ठीक है। और बच्चों एज बहुत क्रिटिकल होती है, ये थोड़ा संभल के, ठीक है। चलो अब आपका syllabus स्टार्ट करेंगे, जल्दी में इस पे भी वीडियो बनाना शुरू कर देंगे।